हलो गाइस आप सबीकार दुबारा से स्वागत है हमारी चैनल पर और आज मैं आपके लिए एक नौवल लेकर आई हूँ जो लव स्टोरी के उपर है और जो चेतन भगत जी के दुबारा लिखी गई है तो इसमें क्या होता है कि इसमें लड़की है रादिखा जो कि यहां पर में करेक्टर है रादिखा अपने कॉलेज की टॉपर होती है और जो कॉलेज में एम लेकिन क्या होता है कि वो फिर भी कॉलेज में इतनी फेमस नहीं होती क्योंकि वो इतनी intelligent होती है उसके बाद भी वो वह नहीं होती है। लेकिन जो मेरी तो इतने इतनी इतनी फेमस हैं। जो रादिका थी थी और जो उसकी सीस्टर थी अधिती वह गोरी थी। इससे क्या होता है कि उसकी sister की अधिती की तो शादी हो जाती है लेकिन रादी का वो तोड़ीचे problem होती है कि वो अभी सामली होती है इसलिए फिर वो अपने college से MBA top करती है जिसके वज़े से उसकी अमेरिका में job लग जाती है 4 lakhs per month लगी जब वो अमेरिका चली जाती है तो वहाँ पे वो अच्छी से उसको job में जाती है वो job करने लगती है वहाँ पे उसकी मुलाकात एक लड़के से होती है जिसका नाम हता है दुबे तो जब वो उससे मिलती है तो थोड़ी बहुत तो फ्रेंडशिप बगारा थोड़ी टाइम टग रहती है उसके बाद वो दोनों इतने अच्छे दोस्त बन जाते है कि वो एक साथ रहने लगती है उसके बाद उनका रिलेशन और आगे बढ़ जाता है लेकिन फिर वारादिका होती है वो ये चाहती है कि जो दुबे है वो हमेशा उसके साथी रहे उसके थोड़कि ślęच्च्रोल करने लगती है। लेकिन कही ना कहीं पिर उस दुबे लड़की को बहुत बहुत करती है ऑस की salary मेर से जादा है, वो मेर से जादा अच्छा कमाती है, फिर धुभी को यहाँ पर कुछ नर कुछ अचा से नहीं लगता है, तो उनका relation फिर खत़म होते होते हैं, बिलकुर ही खतम होजाता है, लेकिन रादीका होती है, वो ... को बहुत मनाती है और हमरा पे रादिका के पिर सके तरह बपने साथी फ़िसे लिए के नहीं को पता है और मेरे भोगा की अदर आगे बैडिने के लिए रटहए कि नहीं जो सबस्क्राइब करें सब्सक्यार भी फिरी वह करें, वह स्युक्राइब इस अजय को करें भांगा कि सब्सक्राइब में मैं यह अद रहे से लिए और उसकी मॉम उसको शादी के लिए फोर्स करने लगती है कि आप तुम्हारी एज हो गई है और तुम शादी के लोग तो उसकी ममा एक लड़का चूस करती है जिसका नामता है ब्रिजेश तो ब्रजेज से रादिका भी मान जाती है कि हाँ ठीक है मैं शादी कर लेती हूँ और वो उस लड़के से मिलती है ब्रजेज से मिलती है और वो फाइनल कर लेती है ठीक है मैं शादी कर लेती है उसके बाद क्यों होता है कि गोवा में उसकी शादी की प्रपरेशन चलती है, वहाँ पर फंक्षन होता है तो जब उसका फंक्षन गोवा में हो रहा होता है तभी वहाँ पर दुबे से उसकी दुबारा से मुलाकात होती है जो उसका फर्स्ट बॉइफ्रेंड होता है उसकी म पर उसका जुबाब नहीं देती हुआ हुआ उसको बॉस होते है दो कि उसके बॉस होते है तो अब के पास तीन अप्षन होते हैं कि मुझे मैं किसे साथ शादी करो या ना करों ऐसमय मझे और समय सब्सक्राइब और बुबभश सब्सक्राइब तो में कितनों कहीं बुलेखनाइब स सदैर्ए कोमें तुम अगते से संद्सक्राइब अब नियुक्त जसाता है जो ब्रिजेश को अपना पास्ट बदा देती है कि कैसे कैसे वह दोबेसी मिली या नेल से मिली सब कुछ बता देती है और फिर भो बोलते है कि मैं बुझेश आपसे भी शादी नहीं कर सकती है तो ब्रिजेश होता है कि मैं तुम्हारा सावा पास्ट बुला कर भी तुम से शादी दोना जाता हूं लेकिन फिर भी जो रादिका होती है वो उसको मना कर देती कि नहीं और फिर वो नितल जा दी है घुमने के लिए गुमने के लिए वह वीमायरिका चेल चाती है लेकिन वहाब पर फिर उसको अश्छा मिलता हुआ थी कोफिस्ति फिने जाती हो। यहां पनी शुरुम्हात है और फिर्ढण बहुत अच्छार पान पर अच्छान आओं की आँध का केशो देख ऴाती है। तो गाइस आज की नावन हमारी ही खतर होती है, कमेंट में जरूर बतायाएगा कि आपको आज की नावन कैसी को है, सुनमस्त्य।